Hey aspirants, welcome back to our channel again. So आज हम लोग बात करने वाले हैं फर्स्ट ऑफ March 2023 के कुछ Current Affairs क्वेश्चंस के ऊपर। So let's get start with the first question and the first question is President of India Draupadi Murmu formally inaugurate the 14th National Culture Festival to be held in which city? So right answer of first is it's A which is Rajasthan. Okay, तो इसको यहाँ पे राजस्थान में किया हुआ है। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को याद रखिएगा बिकॉज ये जो है ना, ये हम लोग इसको हिंदी भाषा में यहाँ पे संस्कृत महोत्सव यहाँ पे बोलते हैं। ओके, नेशनल कल्चरल फेस्टिवल जो है वो संस्कृति महोत्सव है। संस्कृति महोत्सव कौन सा एडिशन? फोर्टीन्थ एडिशन। ओके, 9 डे का पूरा ये फेस्टिवल यहाँ पे रहता है और इसमें ऑल ओवर वर्ल्ड से यहाँ पे कई सारे डेलीगेट्स भी आते हैं और अभी जी ट्वेंटी चल रहा है तो इसमें और अभी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया। इसके अलावा अगर हम बात करें तो राजस्थान के बीकानेर डिस्ट्रिक्ट में इसको यहाँ पे किया जाएगा, काफ़ी अच्छा है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। ओके, 25 से लेकर के फिफ्थ ऑफ मार्च तक यहाँ पे ये रहने वाला, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ फेब से लेकर के फिफ्थ ऑफ मार्च तक यहाँ पे रहेगा। ओके, ऑल ओवर इंडिया से यहाँ पे या फिर बाकी जितने भी स्टेट्स हैं वहाँ पर से more than thousands of artist जो हैं वो यहाँ पे आएंगे और अपना यहाँ पे जो भी फोक डांस होता है, इसके अलावा फोक म्यूज़िक होता है, इसके अलावा यहाँ पे ड्रामा है, सूफी म्यूज़िक है, इन सब चीज़ों के ऊपर यहाँ पे अपना जो टैलेंट है वो यहाँ पे दिखाएंगे। ओके, इसके अलावा यहाँ पे सैंड स्कल्पचर्स अलग-अलग मतलब, अ, रेत से कुछ कुछ यहाँ पे बनाते हैं। इसके अलावा यहाँ पे एग्जीबिशंस भी होता है जिसमें जो भी यहाँ पे हैंडीक्राफ्ट होते हैं वो यहाँ पे शोकेस किया जाता है, आर्ट हो जाता है, पेंटिंग वगैरह हो जाती है। तो ये सब कुछ यहाँ पे दिखाने का मेनली काम रहता है। ओके, इसके अलावा जो इंडिया की जो यहाँ पे कल्चर है, जो अपना यहाँ पे हेरिटेज है, जो अपनी यहाँ पे हिस्टोरिक चीज़ें हैं, उनका यहाँ पे प्रिजर्वेरेंस, इसके अलावा प्रमोशन और साथ में उसको प्रोटेक्ट करके रखना, ये हमारा काम है और मेनली इसी सब चीज़ों के ऊपर यहाँ पे बात किया जाता है। Okay, next question is when is Marathi language day celebrate every year? So right answer of seventh second is it's C which is February 27th. Okay, तो फेब 27 को यहाँ पे मराठी लैंग्वेज डे जो है वो यहाँ पे हम लोग सेलिब्रेट करते हैं बिकॉज मराठी लैंग्वेज जो है वो एक थोड़ी सी इंपॉर्टेंट लैंग्वेज है। ओके, इसके अलावा ये महाराष्ट्र की लैंग्वेज सबको पता है कि भाई वहाँ पे मराठी लैंग्वेज सबसे ज़्यादा बोली जाती है, रीज़न भी है कुछ कुछ वहाँ पे। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे मराठी भाषा दिवस हिंदी में बोल सकते हैं इसको। यहाँ पे विष्णु वामन श्रीवादकार, ओके, विष्णु वामन श्रीवादकर जो हैं वो यहाँ पे मराठी पोएट हैं और इन्हीं के यहाँ पे जन्मदिन के अवसर पे इस पर्टिकुलर मराठी लैंग्वेज डे को हम लोग यहाँ पे सेलिब्रेट करते हैं। ओके, मैं वापस से इनका नाम बोल देता हूँ मराठी पोएट का, इनका नाम है विष्णु वामन श्रीवार्धक, श्रीवर्धक, ओके, श्रीवर्धक वार श्रीवादकार, ओके, इनका थोड़ा सा नाम हल्का सा डिफरेंट, ओके, विष्णु वामन श्रीवादकार, ओके, तो इन्हीं के नाम पे यहाँ पे जो सॉरी इन्हीं के बर्थडे पे यहाँ पे मराठी लैंग्वेज डे जो है वो हम लोग यहाँ पे सेलिब्रेट करते हैं। ओके, जो यहाँ पे श्रीवादकार जो है जी जो है यहाँ पे ये न, पहली चीज़ तो देखो ये पोएट रह चुके हैं, इसके अलावा प्ले राइटर रह चुके हैं, नोवेलिस्ट हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें, एक second, give me just second, okay, वापस से शुरू कर लेते हैं हम लोग। Poet, novelist, play write, play writer, short story और भी यहाँ पे और अलग-अलग चीज़ें जैसे कि यहाँ पे ड्रामा हो गया, इन सब चीज़ों के ऊपर लिखते हैं। ओके, लेकिन इनका टॉपिक काफ़ी यहाँ पे डिस्टिंक्ट, डिस्टिंग्विश रहता है। ओके, ये यहाँ पे फ्रीडम्स के ऊपर लिखते हैं, जस्टिस के ऊपर लिखते हैं और साथ में सोशल इविल के ऊपर ये लिखा करते थे। ओके, जैसे कि अपना पॉवर्टी हो गया, चाइल्ड मैरिज वगैरह हो गया, तो इन सब चीज़ों के ऊपर ये लिखा करते थे। ओके, अ, 1999 से इसको हम लोग यहाँ पे सेलिब्रेट करना शुरू कर चुके हैं और इन, इसी टाइम पे लाइक टेंथ ऑफ मार्च को इनका यहाँ पे देहांत हुआ था और उसी दिन से हम लोग मराठी लैंग्वेज डे सेलिब्रेट करना शुरू करते हैं, लेकिन उनके बर्थ डेट के ऊपर। ओके, 900 एडी पुराना है अपना मराठी लैंग्वेज और ये काफ़ी पुराना है, लाइक इंडो आर्यन लैंग्वेज भी इसको कभी-कभी बोलते हैं और उसी टाइम से हम लोग मराठी लैंग्वेज को यहाँ पे लाइक रिकग्नाइज करते आ रहे हैं, बोलते आ रहे हैं, जिनको आती है वो बोलते हैं। ओके, काफ़ी अच्छी लैंग्वेज होती है, काफ़ी सही लगता है। ओके, कूल टाइप फील आता है। Next question is who inaugurate Shivamogga airport in Karnataka. So right answer of third is it's B which is PM Narendra Modi ji. Okay, तो ये एक काफ़ी यहाँ पे लाइक जो ये जो शिवमोगा एयरपोर्ट है ये काफ़ी बड़ा एयरपोर्ट है। ओके, और ये कह सकते हो कि यहाँ पे नाइन्थ एयरपोर्ट है किसका, कर्नाटका का, नाइन्थ डोमेस्टिक एयरपोर्ट कर्नाटका के लिए। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो 663 एकड़, ये बहुत ज़्यादा होता है। ओके, 663 एकड़ में ये फैला हुआ है, काफ़ी बड़ा है। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो इस जो अपना ये शिवमोगा एयरपोर्ट है इसमें मतलब जो कर्नाटका का जो ट्रेडिशन है और जो टेक्नोलॉजी है उन दोनों का यहाँ पे मिक्स करके पूरा कॉम्बिनेशन यहाँ पे लगाया गया। ओके, सो that कि जो हमारा यहाँ पे कल्चर है, जो चीज़ें हैं, हेरिटेज वगैरह हैं, उन सबको यहाँ पे हम लोग शोकेस कर सकें, बिकॉज यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया से लोग आएंगे, इसके अलावा इंटरनेशनल लोग भी इसमें आएंगे, तो वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो शिवमोगा एयरपोर्ट जो है क्या क्या करेगा, तो यहाँ पे कन्वीनियंस को यहाँ पे बढ़ा देगा, कनेक्टिविटी इन्हेंस कर देगा और साथ में ये जो अपना टूरिज्म है इसको भी यहाँ पे बढ़ाएगा। ओके, ये जो एयरपोर्ट है वो यहाँ पे 300 पैसेंजर एक घंटे के अंदर आराम से यहाँ पे हैंडल कर सकता है। ओके, इसमें रनवे कितना है मुझे याद नहीं, लेकिन इनका एक मेन रनवे है जो around two, three hundred, three thousand and two hundred metre का है, जो कि काफ़ी लंबा है। ओके, थोड़ा ठीक ठाक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, इतना होना भी चाहिए एंड अच्छा है। ओके, याद रखिएगा ये चीज़ थोड़ा सा याद रखिएगा कि शिवमोगा एयरपोर्ट कहाँ पे है, तो वो कर्नाटका में। बाकी जो मैंने चीज़ें बताई वो सिर्फ एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बताया। Okay, so next question is who take charges charge as who takes charge. Next question is who takes charge as Director General Quality Assurance. Right answer of fourth is it's a D, which is Lieutenant General R S Reen. Okay, याद रखिएगा इस चीज़ को। तो यहाँ पे ये I M A Dehradun से यहाँ पे बिलोंग करते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे डिफेंस के अंदर जितनी भी चीज़ें यहाँ पे होती हैं, जैसे यहाँ पे अपना इक्विपमेंट हो गया, आर्म, आर्म एंड एम्यूनेशन हो गया, जितनी भी यहाँ पे डिफेंस में जितना भी चीज़ें काम आती हैं उन सब का यहाँ पे जो क्वालिटी है उसको एश्योर करने का काम मेन यही रहता है। इनका जो पूरा हेड ऑफ डिपार्टमेंट है वो ये संभालेंगे। ओके, बिकॉज डिफेंस जो है अपना मिलिट्री जो है, डिफेंस जो, जो डिफेंस सेक्टर है उसके अंदर बहुत सारे स्टोर्स आते हैं। ओके, बहुत सारे अलग-अलग स्टोर्स यहाँ पे आते हैं एंड उसमें इक्विपमेंट्स होती हैं और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि जो हमारे इंडियन आर्मी है उसके काम आती है, इंडियन नेवी है, एयरफोर्स है, इंडियन एयरफोर्स है, इन सब के काम यहाँ पे आती है और उसका यहाँ पे क्वालिटी एश्योर करके रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज इन बिटवीन काफ़ी प्रॉब्लम आ जाती है। ओके, अब किन किन चीज़ों का ये क्वालिटी एश्योर कर सकते हैं, बोथ यहाँ पे इंडिजीनियस जो यहाँ पे खुद इंडिया में बनता है और जो हम लोग बाहर से मंगाते हैं उन सब का यहाँ पे जो मतलब क्वालिटी पे ध्यान देना ज़रूरी है। ओके, इसके अलावा जो यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर बिल्ड करता है उसके तो भाई ध्यान देना ही देना है। इवन जो ये यहाँ पे जो गवर्नमेंट वाली कंपनीज हैं वो, वो भी अगर कुछ यहाँ पे बनाती है, कोई भी यहाँ पे इक्विपमेंट वेपन वगैरह बनाती है तो उसके ऊपर भी ध्यान देना काफ़ी ज़रूरी है। ओके, और ये जो हमारे लेफ्टिनेंट जनरल आर एस रीन जो हैं ये टेक्निकल बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, N I T, N I T से यहाँ पे उन्होंने इलेक्ट्रिकल में ग्रेजुएशन भी किया हुआ है। सो यहाँ पे ये बेस्ट हैं अभी के हिसाब से। ओके, और सही भी है, मतलब देखो क्वालिटी होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, specially if we are we are talking about our security, country की सिक्योरिटी की अगर हम बात करें तो उसमें क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। Okay, next question is which university on host the G twenty India summit under the aegis of India G twenty presidency? So right answer of fifth is it's C, which is Maharaja Sayajirao University. Okay, कहाँ पर है ये? गुजरात में। ओके, तो गुजरात में यहाँ पे यूथ ट्वेंटी, यू ट्वेंटी का फुल फॉर्म है यहाँ पे यूथ, यूथ ट्वेंटी। ओके, इसके अंदर जो हमारे यूथ हैं उनके ऊपर यहाँ पे बात किया जा सक जाता है, एंड नॉट ओनली कि भाई बस इंडिया के, ऑल ओवर जो यहाँ पे जी ट्वेंटी में जितनी भी कंट्रीज हैं उन्हीं के जितने भी कंट्रीज आती है इसके अंदर उन सब के यूथ के ऊपर बात कर रहे हैं। ओके, इसके अंदर यहाँ पे सिक्स हंड्रेड से ज़्यादा इसमें डेलीगेट्स आए थे फ्रॉम sixty two different countries. Okay, समझ लो सिक्सटी टू कंट्रीज के यूथ के बारे में हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। ओके, जो हमारे यहाँ पे सी एम है गुजरात के भूपेंद्र भाई पटेल, उन्होंने इस पर्टिकुलर इवेंट को यहाँ पे इनॉग्रेट किया। इसके अलावा इसमें हम लोग क्या बात करते हैं, यहाँ पे हम लोग अर्बन प्लानिंग के ऊपर बात यहाँ पे डिस्कशन हुआ। ओके, अभी सबसे बड़ा मुद्दा यहाँ पे क्लाइमेट चेंज बना हुआ है तो उसके ऊपर बात किया। ओके, इसके अलावा इन्वायरमेंटल स्टडीज़ भी यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ रखा गया। इसके अलावा रिसर्च, इनोवेशन, स्टार्टअप्स जो है वो सब कुछ यहाँ पे रखना है और हमारे यूथ का यहाँ पे रोल किस तरीके का होना चाहिए इन सब अलग-अलग फील्ड्स के अंदर। ओके, इसके अलावा एक चीज़ आप लोग और यहाँ ऐड कर लो, disaster risk reduction. Okay, disaster risk reduction के ऊपर भी यहाँ पे यूथ का कैसा, मतलब उनका क्या रोल यहाँ पे होना चाहिए उसके ऊपर भी बात किया गया। ओके, तो ये थोड़ा सा यू वाई ट्वेंटी जो है ना ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। यहाँ पे वाई का फुल फॉर्म है यूथ ट्वेंटी और ये किसके अंदर आता है, जी ट्वेंटी के अंदर आता है और इंडिया इस बार इसको यहाँ पे होस्ट कर रहा है। बहुत सारे इवेंट्स हमने ऑलरेडी जी ट्वेंटी के यहाँ पे होस्ट कर लिए जो कि काफ़ी यहाँ पे सक्सेसफुल तरीके से यहाँ पे हो गया। Okay, next question is who inaugurated the nineteenth annual C P A conference in Sikkim? So right answer of six is it's A, which is uh, हमारे जो लोकसभा के स्पीकर हैं ओम बिरला साहब, उन्होंने इसको यहाँ पे इनॉग्रेट किया। ओके, यहाँ पे हम लोग बहुत ही नॉर्मल चीज़ों के ऊपर बात करते हैं, जैसे कि अपना यहाँ पे पहली चीज़ देखो, यहाँ पे सीपीए का फुल फॉर्म क्या हुआ, it's Commonwealth Parliamentary Association. Okay, Commonwealth Parliamentary Association. इसके ऊपर हम लोग डेमोक्रेसी के ऊपर भी बात करते हैं, लेकिन यहाँ पे इस बार मेन बात ये हुआ कि भाई कैसे हम लोग पार्लियामेंट और जो हमारी असेंबली में जितने भी यहाँ पे अलग-अलग सेशंस होते हैं वो हम लोग कैसे पब्लिक के मतलब पब्लिक को यहाँ पे एक्सेसिबल हो सके। जैसे कि वहाँ पे कैमराज लगे रहते हैं, वहाँ पे कभी लाइव स्ट्रीम वहाँ पे चल रहा होता है, राज्यसभा टीवी एक अपना एक चैनल ही है जिसमें लोग देखते रहते हैं, तो उसको हम लोग और कैसे एक्सेसिबल बना सकते हैं और कैसे इंटरेस्टिंग बना सकते हैं पार्लियामेंट के सेशंस को, जो असेंबली वहाँ पे जॉइंट सिटिंग्स होती हैं उन सबको कैसे हम लोग यहाँ पे इंटरेस्टिंग बना सकते हैं कॉमन पब्लिक के लिए, वो यहाँ पे मेन कोर इंपॉर्टेंट था। ओके, इसके अलावा यहाँ पे अपना ड्रग अब्यूज़ जो आजकल काफ़ी यहाँ पे बढ़ चुका है हमारे यूथ के अंदर, उसके ऊपर है। और साथ में अगला जो इशू है वो भी यहाँ पे यूथ के ऊपर ही है, जो कि साइबर बुलिंग, ये दोनों भी यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इन सब चीज़ों के ऊपर बात करना काफ़ी ज़रूरी है। ओके, तो इसके ऊपर भी बात किया गया। यहाँ पे सिक्किम जो है वो काफ़ी मतलब कम रहता है Current Affairs में, तो सिक्किम के यहाँ पे सीएम कौन है? प्रेम सिंह तमांग। और यहाँ पे इनके गवर्नर कौन है? लक्ष्मण प्रसाद आचार्य। ओके, ये दो चीज़ याद रखिएगा क्योंकि अगर पूछेगा तो मतलब यही दो, दो, दो पूछ सकता है, इसके अलावा तो और कुछ पूछेगा नहीं। तो प्रेम सिंह तवांग यहाँ के सीएम हैं और लक्ष्मण प्रसाद आचार्य यहाँ के गवर्नर हैं। ओके, नाइनटीन्थ एडिशन था। इसके अलावा यहाँ पे ये थर्ड जोन में आता है। ओके, थर्ड जोन, थर्ड जोन में आता है। इंडिया में कुल यहाँ पे चार अलग अलग जोन्स हैं। ओके, जिसमें जोन वन में ये जो अपना बिहार, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, यूपी, उत्तराखंड ये वाला एरिया आता है, जिसमें दिल्ली भी आता है। इसके अलावा सेकंड जोन में यहाँ पे अपना साउथ का रीजन आता है। थर्ड जोन, जोन में अपना यहाँ पे ईस्ट, साउथ, नॉर्थ ईस्ट वाला पूरा आ जाता है। और फोर्थ जोन में नॉर्थ, पूरा पूरा नॉर्थ, ये अपना जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, ये सब आ जाता है। ओके, राजस्थान, गुजरात, ये सब आती है। ओके, जोन आप याद कर सकते हो, इजी इजी रहेगा। Okay, next question is which government will build the country first marine और a boat basin offering dockyard at Bandore. So right answer of seventh is it's B which is Karnataka. Okay, तो कर्नाटका में इसको यहाँ पे बनाया जा रहा है सो दैट कि यहाँ पे जो कोस्टल टूरिज्म है या फिर जिसको हम लोग यहाँ पे बीच टूरिज्म जो है इसको यहाँ पे हम लोग बढ़ा सकें। Okay, something like Goa. Okay, तो इसके अलावा यहाँ पे और भी कुछ कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि अपना यहाँ पे देखो कर्नाटका के पास जो है ना बीच टूरिज्म काफ़ी यहाँ पे बढ़ सकता है। रीज़न इज़ दैट कि यहाँ पे 350 किलोमीटर का यहाँ पे कोस्ट लाइन है। ओके, जिसके कारण जो टूरिज्म है वो यहाँ पे और भी ज़्यादा यहाँ पे अट्रैक्ट हो जाएगा। ओके, साथ ही में अगर यहाँ पे बात करें तो कर्नाटका में कुछ यहाँ पे फेमस फेमस और काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग यहाँ पे डायनेस्टीज़ रह चुकी हैं। ओके, वंश यहाँ पे रह चुके हैं, डायनेस्टीज़ रही है, जैसे कि यहाँ पे अपना गंगवंश, राष्ट्रकूट, चालुक्य, होशाल, ये सब यहाँ पे रह चुके हैं, जिनकी हिस्ट्री को हम लोग यहाँ पे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से मंगा सकते हैं और इसको यहाँ पे शोकेस कर सकते हैं सो दैट कि जो स्टेट की जो यहाँ पे हिस्ट्री है वो भी यहाँ पे लोगों को पता चल सके। ओके, और कर्नाटका का जो यहाँ पे हिस्ट्री है वो काफ़ी अपने आप में काफ़ी मतलब कौन, मतलब काफ़ी मतलब बेहतरीन रहा है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा है, अ, मतलब बहुत बेस्ट रहा है। ओके, इसके अलावा यहाँ पे और भी कई सारे चीज़ें हैं, जैसे कि यहाँ पे जो इनका इको जो टूरिज्म है वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा। इसके अलावा इनकी इकोनॉमी ऑलरेडी काफ़ी अच्छी है तो वो और अच्छी यहाँ पे हो जाएगी। तो इन सब चीज़ों के ऊपर फोकस अभी किया जा रहा है। ओके, मेनली जो इनका जो देखो जो यहाँ पे हमारे पास रिसोर्सेज हैं, नेचुरल रिसोर्सेज है, उनका यूज़ करना यहाँ पे ईजी बनता है। ओके, स्पेशली जो बीच वाला एरिया है या फिर जो कोस्ट लाइन है, ये तो कभी ख़त्म नहीं होगा। इवन दो हम लोग यहाँ पे अलग-अलग कैंपेन चला सकते हैं जिसके कारण save water, save ocean, no pollution, इन सब चीज़ों के ऊपर भी हम लोग बात कर पाएंगे। Okay, next question is PM Modi to release thirteenth instalment of how many crore under PM Kisan? So right answer of eighth is it's A, which is sixteen thousand and eight hundred crore rupees. Okay, sixteen, हाँ, सिक्स, सोलह हज़ार आठ सौ करोड़। ओके, तो यहाँ पे थर्टींथ इंस्टॉलमेंट था जो इन्होंने यहाँ पे दिया, और यहाँ पे अराउंड आठ करोड़ अलग-अलग यहाँ पे फार्मर्स थे जो इसके यहाँ पे एलिजिबल रह चुके हैं। ओके, इस पर्टिकुलर, अ, मतलब पीएम किसान में जो यहाँ पे स्कीम है इसमें छः हज़ार रुपये पर ईयर यहाँ पे आठ करोड़ किसानों को यहाँ पे दिया जाएगा। ओके, मतलब कि याद रखो कि यहाँ पे हर चार महीने में दो हज़ार रुपये मिलेंगे। ओके, देखो दो हज़ार में I can understand कि इसमें ज़्यादा कुछ होगा नहीं, लेकिन जो एकदम से जो गरीब लोग हैं, जो गरीब फार्मर्स हैं, उनके लिए काफ़ी यहाँ पे मतलब एक तरीके से एक काफ़ी छोटा सा यहाँ पे, अ, like small but useful contribution यहाँ पे हो जाएगा, सो that कि जो एग्रीकल्चर है उसमें एक छोटा सा, बहुत छोटा सा यहाँ पे बूस्टअप मिल जाएगा। ओके, इसके अलावा जब यहाँ पे मिल रहा है तो एक तरीके से जो उनका यहाँ पे फर्टिलाइज़र के जो पैसे लगते हैं या फिर जो, जो एनर्जी, जो बिजली बिल का जो पैसा आता है वो भी यहाँ पे वो ईजिली पे कर सकते हैं। और पीएम किसान जो है दो हज़ार उन्नीस में यहाँ पे लॉन्च हुआ था। ओके, तो इस चीज़ को याद रखिएगा कि लॉन्च कब हुआ है। और ऑल ओवर इंडिया में यहाँ पे कई सारे फार्मर्स को यहाँ पे बेनिफिट मिलता है उसका। ओके, और एक चीज़ ये भी है कि भाई इसको यहाँ पे होली से पहले कर दिया गया और जो यहाँ पे रबी का जो फसल यहाँ पे हार्वेस्ट होता है उससे भी पहले यहाँ पे कर दिया गया। ओके, तो ये इनकी होली अच्छी बीत जाएगी और क्या। Next question is eighty fifth plenary session of Indian National Congress has been conducted at which state slash UT? So right answer of ninth is it's a D, which is Chhattisgarh. Okay, तो बेसिकली अगर हम बात करें तो यहाँ पे इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी कि जो कांग्रेस पार्टी है उन्होंने यहाँ पे अपना एक मीटिंग यहाँ पे बिठाया एटी फिफ्थ प्लेनरी सेशन। ओके, ये वाला ये याद रखिएगा। ओके, ये याद रखिएगा, ये ज़रूरी है। ओके, और ये कहाँ हुआ है, छत्तीसगढ़ में हुआ, ये भी याद रखिएगा। पंद्रह हज़ार से ज़्यादा इसमें यहाँ पे डेलीगेट्स आए थे ऑल ओवर स्टेट से, ऑल ओवर इंडिया से, जो कि यहाँ पे ये सोशल, इकोनॉमिकल और इंटरनेशनल रिलेशंस के ऊपर यहाँ पे बात कर रहे थे। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे कांग्रेस के इस बार मतलब यहाँ पे प्रेसिडेंट कौन है, तो ये मल्लिकार्जुन खरे, मल्लिकार्जुन खरे यहाँ पे हैं प्रेसिडेंट। ओके, इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को प्रिजर्व करने के लिए बोला है, प्रोटेक्ट करने के लिए बोला है, पता नहीं किस किस से, प्रिजर्व एंड प्रोटेक्शन, बिकॉज देखो इनका सीधा कहना है कि भाई जो बीजेपी वाले लोग हैं वो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन को ख़त्म कर देना चाहते हैं और मनुस्मृति को यहाँ पे लेके आना चाहते हैं। ओके, ऐसा कांग्रेस वालों का कहना है, नॉट माइन। ओके, मैं जानता हूँ कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन सबसे ऊपर रहेगा। ओके, इसके अलावा यहाँ पे पीस, यूनिटी और ब्रदरहुड को यहाँ पे प्रमोट करने के लिए बोला गया। साथ में इन्होंने ये भी बोला है कि भाई हम लोग यहाँ पे 50% रिजर्वेशन देंगे एस सी, एस टी और other weaker section of society. साथ में यहाँ पे वुमेन्स को भी यहाँ पे इंक्लूड कर दिया गया कि भाई हमारे पार्टी में अब यहाँ पे S T, S C, women और वीकर सेक्शन ऑफ द लोग जो हैं वो भी यहाँ पे आ जाएंगे और उनको यहाँ पे 50% का रिजर्वेशन भी प्रोवाइड किया जाएगा। Okay, next question is when we celebrate zero discrimination day every year. So right answer of 10th is it's, uh, B, which is 1st of March. Okay, तो आज ही के दिन हम लोग यहाँ पे zero discrimination day भी हम लोग यहाँ पे सेलिब्रेट करते हैं, सो that कि जो भी यहाँ पे ऑल ओवर वर्ल्ड में कोई भी इंसान जो है उसके साथ यहाँ पे किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन ना हो on the basis of age, gender, ethnicity, skin colour, height, weight और एनीथिंग यहाँ पे नहीं होना चाहिए। Discrimination is the one of the biggest evil practice that we do today also. Okay, I know मेरी English is not so good but still, uh, जो मैं बोलने की कोशिश कर रहा हूँ बस वो समझो। ओके, फर्स्ट ऑफ March 2014 से इसको हम लोग यहाँ पे सेलिब्रेट करते हुए आ रहे हैं और यूनाइटेड नेशन के द्वारा इसको यहाँ पे सेलिब्रेट करता है और सीधा बोलता है कि भाई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। ओके, देखो इंडिया में डिस्क्रिमिनेशन कास्ट और रिलीजन के बेसिस पे होता है, यूएसए में डिस्क्रिमिनेशन कलर के बेसिस पे होता है और जो अपना यूरोप वगैरह है वहाँ पर भी कलर सिस्टम ही चलता है। ओके, तो इन सब चीज़ों के ऊपर नहीं करना चाहिए। एवरी वन इज़ इक्वल, भगवान ने इंसान ही बनाया, जानवर थोड़ी ना बनाया जो आप डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हो। Okay, next question is when we observe World Civil Defense Day every year. So right answer of 11th is it's B, which is 1st of March again. Okay, देखो सिविल डिफेंस डे थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो हमारे सिविल डिफेंस में जो यहाँ पे लोग रहते हैं उनकी बारे में यहाँ पे बात करना, उन्होंने जो यहाँ पे अपना सेक्रीफाइस दिया है उसके ऊपर बात करना, साथ ही में जो यहाँ पे उन्होंने, उन्होंने इस कंट्री के लिए फिर ऑल ओवर वर्ल्ड के लिए जो यहाँ पे काम किया उसको, उसके लिए यहाँ पे उनको ट्रिब्यूट पे करना। ओके, देखो ये जो अपने सिविल डिफेंस के जो लोग यहाँ पे होते हैं वो हमेशा यहाँ पे जब भी कोई भी किसी भी तरीके का यहाँ पे डिस्ट्रैक्शन आता है या फिर कोई भी तबाही वगैरह आता है तो उसके अगेंस्ट यहाँ पे ये फाइट करते हैं। ओके, जैसे कि अगर हम बात करें तो अभी जोशी मठ में यहाँ पे प्रॉब्लम चल रहा है, केदारनाथ में प्रॉब्लम चल रहा है। एक टाइम था जब 2013 में उत्तराखंड में बाढ़ आया हुआ था, मतलब बादल फट गया था, तो वहाँ पर जो हमारे जो टीम्स आती हैं आर्मी से आती हैं, इसके अलावा सीआरपीएफ और भी अलग-अलग जो हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेस है वहाँ से लोग यहाँ पे आते हैं। अलग-अलग यहाँ पे नेशनल लेवल पे टीम्स बनी हुई है जो डि-, जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट में यहाँ पे काम करते हैं, या फिर और साथ ही में यहाँ पे स्टेट लेवल पे भी अलग-अलग यहाँ पे टीम्स, पुलिस ऑफिसर्स ये सब बने हुए हैं जो कि इसके ऊपर काम करते हैं। ओके, तो मेनली इन्हीं के ऊपर है कि भाई जो हमारे लिए इतना काम करते हैं हमारी सबसे बड़ी मुसीबतों में, जब भी यहाँ पे कोई भी डिस्ट्रक्शन आता है या फिर कोई भी यहाँ पे डिज़ास्टर होता है उस टाइम पे यहाँ पे काम करने आते हैं। ओके, तो इसलिए यहाँ पे सिविल डिफेंस डे उन्हीं के लिए सेलिब्रेट करते हैं हम लोग, या फिर ऑब्जर्व भी कर सकते हैं। भाई सेलिब्रेट करेंगे, बहुत अच्छा उन्होंने काम किया हमारे कंट्री के लिए और हमारे लोगों के लिए।
एक यहाँ पे इंटरनेशनल सिविल डिफेंस ऑर्गेनाइजेशन जो है, जो 1990 में मतलब शुरू किया था कि भाई हम लोग यहाँ पे वर्ल्ड सिविल डिफेंस यहाँ पे सेलिब्रेट करेंगे। Okay, next question is who is the chair of 22nd Law Commission which was recently extended until 2024? So right answer of 12th is it's A, which is Justice Rituraj Awasthi. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, जस्टिस ऋतुराज अवस्थी जो हैं वो यहाँ पे अब मतलब पहले से ही थे ट्वेंटी सेकेंड लॉ कमीशन, और अब इनको जो यहाँ पे टेन्योर है वो यहाँ पे अगस्त 31 2024 तक यहाँ पे बढ़ा दिया गया। ओके, अच्छी बात है, काफ़ी यहाँ पे अच्छा काम ये करते भी हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये फॉर्मर कर्नाटका हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस यहाँ पे रह चुके हैं एंड अब यहाँ पे इनको लॉ कमीशन का हेड या फिर चेयरमैन बना दिया गया। ओके, अब इनका काम क्या होता है तो भाई यहाँ पे सिंपली देखो, यहाँ पे ये जो, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन या फिर जो हमारे जो यहाँ पे लॉ की जितनी भी किताबें होती हैं ना, जहाँ से जजमेंट वगैरह ली जाती हैं, उसमें अगर कोई भी यहाँ पे ऐसा लॉ है जो अब पुराना हो चुका है, आउटडेटेड हो चुका है, उसको यहाँ पे रिप्लेस करने का काम करता है। मतलब बेसिकली ये आइडेंटिफाई करते हैं कि भाई कौन से लॉज हमारे सोसाइटी के लिए फिट हैं, कौन से नहीं हैं, या फिर कौन से हमें यहाँ पे नए बनाने चाहिए। ओके, मान लो कि यहाँ पे कोई एक, अ, ऑन रनिंग कोई एक ऐसा लॉ है जो हमारी सोसाइटी में काफ़ी यहाँ पे प्रॉब्लम अभी कर रहा है, इवन दो फ्यूचर में करेगा, तो उसको हम लोग अभी ही यहाँ पे इरेडिकेट कर देते हैं। ओके, इसके अलावा अभी देखो क्या है ना कि यहाँ पे यूनिफॉर्म सिविल कोड यहाँ पे आने वाला है। ओके, यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है वो यहाँ पे आने वाला है और ये इलेक्शन से पहले ही यहाँ पे लागू हो जाएगा, 2024 के इलेक्शन से पहले यहाँ पे लागू हो जाएगा। तो उसी के लिए यहाँ पे अभी इनको रखा गया। ओके, बिकॉज ये यहाँ पे प्रपोज्ड और साथ में रिकमेंड दोनों यहाँ पे करते हैं कि भाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। ओके, ये आइडेंटिफाई भी करते हैं और फिर उसको रिमूवल करने का इनके पास पावर नहीं है, लेकिन ये प्रपोज कर सकते हैं कि भाई आप इसको, इस पर्टिकुलर लॉ को यहाँ पर से ख़त्म कर दीजिए, अदरवाइज आगे जाके काफ़ी प्रॉब्लम आएगा। ओके, इसमें बहुत ही समझदार और काफ़ी पढ़े लिखे लोग होते हैं। ओके, तो this is it guys, thank you and thank you watching studio.